मिलावटी मिठाईयां और खादे समगवी बाजार में मिलावट खोर ना बेच चकें इसलिए जिला स्वास्ते विभाग दौरा उन पर नकेल कसने के लिए तियोहारों के सीजन में बाजार से सैंपल लिए गए थे और उन्हें टेस्ट के लिए CTL कंडा घाट भेजा गया था स्वास्ते विभाग दौरा तियोहारों के दौरान मोके पर कई मिठाईयों को खराब होने पर फिंकवा दिया था और उनके 1000 रुपए के चलान भी काटे गए थे इस बात को अब करीबन एक माँ से उपर हो गया है लेकिन हद तो ये है कि अभी तक जो मिठाईयों के सैंपल स्वास्ते विभाग दौरा दिवाली के दौरान भरे गए थे उनकी रिपोर्ट अभी तक नहीं आई है शेहरबासियों ने स्वास्ते विभाग की खिली उड़ाते हुए कहा कि जो मिठाईयों के सैंपल स्वास्ते विभाग दौरा भरे गए थे बे मिठाईये शेहरबासि अब अगर इतने दिनों बाद ये रिपोर्ट आ ही जाती है तो शहरवासियों से इसका कोई लेना देना नहीं है और जिस उदेशी के लिए स्वास्ते विभाग ने ये सैंपल भरे थे बैभी यहां सार तक होता नजर नहीं आ रहा है कि बल खाना पूरती ही यहां पर होती दि है कि अब तक मिठाईयों की रिपोर्ट नहीं आई है देखिए अब इस टाइम अगर उसकी रिपोर्ट आती है वह चीडिया चुक गई खेत तो क्या फाइदा उसका बिमार जो होने थे वो हो लिए और जो कोविड के अंदर थे वो और बिमार हो गए क्यों नहीं आई की एफिशेंसी दो टोटली यूजलेस है ना और जो बिमार होने थे वो हो लिए रिपोर्ट काम करो उसी टाइम उसकी रिपोर्ट आती हर बार आती इस पर क्यों नहीं एक यह रीजन है क्वेस्चन है और सफरर कौन है जंता जंता सफर कर रही है कोई फाइदा नहीं अगर यह की जब दिवाली से पहले जब आपको पता है कि मावा जो आता है गलत आता है जितना भी वह होता है उसाग आता है मैक्शिम गलत होता है पर उस टेम आपने टेस्षिंह पोर्ट ली 안ός आता तो आप उस टेम आक्षण लेते लोगों कि आ सेथ ठीक रहती है लोग से तंद्रोस्त रहते हैं अब रिपोर्ट आने का क्या फाइदा अब तो कोई बहुत चिडिया चुक गई है खेत अब तो बात खत्म हो गई ना आप देखिए दरजनों के साब से कई कितने कुईंटल मिठाईयां बिट चुक बिकी कितने लोग बिमार हुए होंगे उस कोई आंकड़ा है नहीं आंकड़ा नहीं है क्योंकि गवर्मेंट से कुई एक्षिन नहीं है तो सारी कहानी फ्लॉप है बात तो अल्टीमेटली एक ही रूल पर आती है कि अद्मिस्टेशन शुड़ बेरी एक्टिव और यह तो एक क्वेस्टनेबल थिंग है कि आप जिस के लिए बने हैं आप उस चीश का काम करो अगर आप नहीं करने तो तो वेरी सॉरी टू से क्या आप यह नोट डूइव जॉब प्रॉपरली